नमस्कार, आज के इस वीडियो में दैनिक जागरण के संपादकीय से चार सौ छियासठ शब्दों के डिक्टेशन को हम लोग आउटलाइंस के साथ लेने वाले हैं। अगर आपको इस डिक्टेशन के आउटलाइंस की ज़रूरत है तो आप हमारे शॉर्ट हैंड टीम ऐप को प्ले स्टोर से डाउनलोड कर सकते हैं। और अगर आपको इस डिक्टेशन के पीडीएफ की ज़रूरत है तो आप हमारे टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन कर लें। ग्रुप का लिंक इसी वीडियो के ठीक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको मिल जाएगा। इस डिक्टेशन को हम लोग तीन अलग अलग स्पीड में लेंगे। पहली बार में सत्तर की स्पीड में, दूसरी बार में अस्सी की स्पीड में, तो तीसरी और आखिरी बार में इसी डिक्टेशन को हम लोग नब्बे की स्पीड में लेने वाले हैं। तो सत्तर की स्पीड में आपका डिक्टेशन स्टार्ट होगा पाँच सेकंड के बाद। तब तक के लिए आप रेडी रहें। स्टार्ट। यह तय है कि कांग्रेस को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी का यह कथन बिल्कुल भी रास नहीं आने वाला कि वह परिवारवाद की राजनीति में फंस गई है और इसीलिए हर कोई इस पार्टी को छोड़ रहा है, लेकिन सच यही है कि देश का यह सबसे पुराना दल गांधी परिवार से आगे और कुछ नहीं देख पा रहा है। वह उन कारणों की तह तक जाने के लिए तैयार नहीं जिनके चलते बीते कुछ वर्षों से उसके नेताओं के पार्टी छोड़ने का सिलसिला तेज हुआ है। हर दो चार माह में कोई ना कोई नेता कांग्रेस छोड़ देता है। कांग्रेस जब से केंद्र की सत्ता से बाहर हुई है, तब से उसके कई बड़े नेताओं ने भी दूसरे दलों की ओर रुख किया है। विडंबना यह है कि अपने बड़े नेताओं की ओर से पार्टी छोड़ने के बाद भी कांग्रेस इस पर चिंतन मनन करने के लिए तैयार नहीं कि ऐसा क्यों हो रहा है।
जब भी कोई बड़ा कांग्रेसी नेता पार्टी छोड़ता है तो गांधी परिवार के सदस्य अथवा उनके करीबी उसे स्वार्थी करार देकर ऐसा आभास कराते हैं जैसे उन्हें उससे मुक्ति मिली और वे इसी इंतजार में थे। समस्या केवल यह नहीं कि पुराने और प्रतिबद्ध कांग्रेसी नेता पार्टी छोड़ रहे हैं, बल्कि यह भी है कि उनके स्थान पर वामपंथी विचारधारा वाले नेता कांग्रेस पर हावी होते जा रहे हैं। जो कांग्रेस एक समय मध्यमार्गी दल के रूप में जानी जाती थी, वह आज एक वामपंथी दल के रूप में परिवर्तित होती जा रही है। पैरा विकसित भारत विकसित राजस्थान कार्यक्रम को संबोधित करते हुए प्रधानमंत्री ने कांग्रेस को निशाने पर लेते हुए यह भी कहा कि उसका एकमात्र एजेंडा मोदी का विरोध, घोर विरोध करना और उन्हें गाली देना हो गया है। कोई यह प्रश्न कर सकता है कि विपक्षी दल होने के नाते कांग्रेस मोदी का विरोध न करे तो क्या करे? यह प्रश्न सही है, लेकिन विरोध जब अंधविरोध की शक्ल ले लेता है तो वह अपनी रचनात्मकता और महत्ता खो देता है। कांग्रेस के साथ यही हो रहा है। वह विरोध के लिए विरोध की राजनीति पर चल रही है। ऐसा करते हुए वह कई बार मोदी विरोध और देश विरोध में अंतर करना भूल जाती है।
इसकी अनदेखी नहीं की जा सकती कि कश्मीर के मामले में कांग्रेस के कई बयान ऐसे रहे जो न केवल चीन और पाकिस्तान को रास आने वाले थे, बल्कि उनके जैसे ही थे। यह भी किसी से छिपा नहीं कि कांग्रेस मोदी सरकार की प्रत्येक नीति और कार्यक्रम का न केवल विरोध करती है, बल्कि उनके गुण दोष की परख किए बिना उन्हें जन विरोधी भी करार देती है। इतना ही नहीं, राहुल गांधी तो यह भी साबित करने की कोशिश करते हैं कि मोदी सरकार का हर काम जनता को लूटकर चंद उद्योगपतियों की तिजोरियाँ भरने के लिए हो रहा है। स्टॉप। दोस्तों, इसी डिक्टेशन को दूसरी बार में हम लोग 80 की स्पीड में लेंगे और आपका समय स्टार्ट होगा पाँच सेकंड के बाद। तब तक के लिए आप रेडी रहें। स्टार्ट। यह तय है कि कांग्रेस को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी का यह कथन बिल्कुल भी रास नहीं आने वाला कि वह परिवारवाद की राजनीति में फंस गई है और इसीलिए हर कोई इस पार्टी को छोड़ रहा है। लेकिन सच यही है कि देश का यह सबसे पुराना दल गांधी परिवार से आगे और कुछ नहीं देख पा रहा है। वह उन कारणों की तह तक जाने के लिए तैयार नहीं जिनके चलते बीते कुछ वर्षों से उसके नेताओं के पार्टी छोड़ने का सिलसिला तेज हुआ है। हर दो चार माह में कोई ना कोई नेता कांग्रेस छोड़ देता है।
कांग्रेस जब से केंद्र की सत्ता से बाहर हुई है, तब से उसके कई बड़े नेताओं ने भी दूसरे दलों की ओर रुख किया है। विडंबना यह है कि अपने बड़े नेताओं की ओर से पार्टी छोड़ने के बाद भी कांग्रेस इस पर चिंतन मनन करने के लिए तैयार नहीं कि ऐसा क्यों हो रहा है। जब भी कोई बड़ा कांग्रेसी नेता पार्टी छोड़ता है तो गांधी परिवार के सदस्य अथवा उनके करीबी उसे स्वार्थी करार देकर ऐसा आभास कराते हैं जैसे उन्हें उससे मुक्ति मिली और वे इसी इंतजार में थे। समस्या केवल यह नहीं कि पुराने और प्रतिबद्ध कांग्रेसी नेता पार्टी छोड़ रहे हैं, बल्कि यह भी है कि उनके स्थान पर वामपंथी विचारधारा वाले नेता कांग्रेस पर हावी होते जा रहे हैं। जो कांग्रेस एक समय मध्यमार्गी दल के रूप में जानी जाती थी, वह आज एक वामपंथी दल के रूप में परिवर्तित होती जा रही है। पैरा। विकसित भारत विकसित राजस्थान कार्यक्रम को संबोधित करते हुए प्रधानमंत्री ने कांग्रेस को निशाने पर लेते हुए यह भी कहा कि उसका एकमात्र एजेंडा मोदी का विरोध, घोर विरोध करना और उन्हें गाली देना हो गया है। कोई यह प्रश्न कर सकता है कि विपक्षी दल होने के नाते कांग्रेस मोदी का विरोध न करे तो क्या करे? यह प्रश्न सही है, लेकिन विरोध जब अंधविरोध की शक्ल ले लेता है तो वह अपनी रचनात्मकता और महत्ता खो देता है।
कांग्रेस के साथ यही हो रहा है। वह विरोध के लिए विरोध की राजनीति पर चल रही है। ऐसा करते हुए वह कई बार मोदी विरोध और देश विरोध में अंतर करना भूल जाती है। इसकी अनदेखी नहीं की जा सकती कि कश्मीर के मामले में कांग्रेस के कई बयान ऐसे रहे जो न केवल चीन और पाकिस्तान को रास आने वाले थे, बल्कि उनके जैसे ही थे। यह भी किसी से छिपा नहीं कि कांग्रेस मोदी सरकार की प्रत्येक नीति और कार्यक्रम का न केवल विरोध करती है, बल्कि उनके गुण दोष की परख किए बिना उन्हें जन विरोधी भी करार देती है। इतना ही नहीं, राहुल गांधी तो यह भी साबित करने की कोशिश करते हैं कि मोदी सरकार का हर काम जनता को लूटकर चंद उद्योगपतियों की तिजोरियाँ भरने के लिए हो रहा है। स्टॉप। दोस्तों, इसी डिक्टेशन को तीसरी और आखिरी बार में हम लोग नब्बे की स्पीड में लेंगे और आपका समय स्टार्ट होगा पाँच सेकंड के बाद। तब तक के लिए आप रेडी रहें। स्टार्ट। यह तय है कि कांग्रेस को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी का यह कथन बिल्कुल भी रास नहीं आने वाला कि वह परिवारवाद की राजनीति में फंस गई है और इसीलिए हर कोई इस पार्टी को छोड़ रहा है, लेकिन सच यही है कि देश का यह सबसे पुराना दल गांधी परिवार से आगे और कुछ नहीं देख पा रहा है। वह उन कारणों की तह तक जाने के लिए तैयार नहीं जिनके चलते बीते कुछ वर्षों से उसके नेताओं के पार्टी छोड़ने का सिलसिला तेज हुआ है। हर दो चार माह में कोई ना कोई नेता कांग्रेस छोड़ देता है।
कांग्रेस जब से केंद्र की सत्ता से बाहर हुई है, तब से उसके कई बड़े नेताओं ने भी दूसरे दलों की ओर रुख किया है। विडंबना यह है कि अपने बड़े नेताओं की ओर से पार्टी छोड़ने के बाद भी कांग्रेस इस पर चिंतन मनन करने के लिए तैयार नहीं कि ऐसा क्यों हो रहा है। जब भी कोई बड़ा कांग्रेसी नेता पार्टी छोड़ता है तो गांधी परिवार के सदस्य अथवा उनके करीबी उसे स्वार्थी करार देकर ऐसा आभास कराते हैं जैसे उन्हें उससे मुक्ति मिली और वे इसी इंतजार में थे। समस्या केवल यह नहीं कि पुराने और प्रतिबद्ध कांग्रेसी नेता पार्टी छोड़ रहे हैं, बल्कि यह भी है कि उनके स्थान पर वामपंथी विचारधारा वाले नेता कांग्रेस पर हावी होते जा रहे हैं। जो कांग्रेस एक समय मध्यमार्गी दल के रूप में जानी जाती थी, वह आज एक वामपंथी दल के रूप में परिवर्तित होती जा रही है। पैरा। विकसित भारत विकसित राजस्थान कार्यक्रम को संबोधित करते हुए प्रधानमंत्री ने कांग्रेस को निशाने पर लेते हुए यह भी कहा कि उसका एकमात्र एजेंडा मोदी का विरोध, घोर विरोध करना और उन्हें गाली देना हो गया है। कोई यह प्रश्न कर सकता है कि विपक्षी दल होने के नाते कांग्रेस मोदी का विरोध न करे तो क्या करे? यह प्रश्न सही है, लेकिन विरोध जब अंधविरोध की शक्ल ले लेता है तो वह अपनी रचनात्मकता और महत्ता खो देता है। कांग्रेस के साथ यही हो रहा है। वह विरोध के लिए विरोध की राजनीति पर चल रही है। ऐसा करते हुए वह कई बार मोदी विरोध और देश विरोध में अंतर करना भूल जाती है।
इसकी अनदेखी नहीं की जा सकती कि कश्मीर के मामले में कांग्रेस के कई बयान ऐसे रहे जो न केवल चीन और पाकिस्तान को रास आने वाले थे, बल्कि उनके जैसे ही थे। यह भी किसी से छिपा नहीं कि कांग्रेस मोदी सरकार की प्रत्येक नीति और कार्यक्रम का न केवल विरोध करती है, बल्कि उनके गुण दोष की परख किए बिना उन्हें जन विरोधी भी करार देती है। इतना ही नहीं, राहुल गांधी तो यह भी साबित करने की कोशिश करते हैं कि मोदी सरकार का हर काम जनता को लूटकर चंद उद्योगपतियों की तिजोरियां भरने के लिए हो रहा है। स्टॉप।